हेलो फ्रेंड्स आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल दीप दवलागर पे आज हमारा डेस्टिनेशन है कैपूल जो की दंदम एरपोर्ट के पीछे अवस्ती थे तो मेरा घर सोथपूर में होने के कारण मैं मध्यम ग्राम से होते हुए कैपूल पहुंच हुए साथ मैं बने रहें और वीडियो को बीना स्किप कियें एंड तक देगी और अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दवाना मत भूले इससे हर एक नए वीडियो आप तक पहुंच जाएगी सबसे पहले प्रेंट्स कैपूल आने के दो रास्ते हैं मैं मदमगराम होते हुए बादू रोट पकड़कर कैपूल जा रहा हूं आप लोग राजारा ठोकर भी आ सकते हैं कैपूल दमदम एरपोर्ट के पीछे स्तित हैं और यहां का संसेट व्यू देखने लायक होता है तो फ्रेंट्स हम लोग फाइनली पहुँच चुके है कैपूल पर आप लोग देख सकते हैं फ्रेंट्स यहां पर आप लोग छुट्टियों पर आ सकते हैं यहां से आप लोग संसेट का बहतरी व्यू पा सकते हैं मेरे घर से कैपूल 25 किलोमीटर दूर है आप लोग यहां बस या फिर ट्रेंज से आ सकते हैं क्या पुल जो कि राजार हाट पुली स्टेशन के अंतरगत पड़ता है फ्रेंट्स यहां पर दोनों तरफ जलाशा है और भीच में से रस्ता है जो कि देखने में भी बहुत अच्छा लगता है और इस जलाशे में मुश्ली पालन होता है आप लोग को शायद पता होगा कि कुछ दिनों पहले मेरा एक वीडियो आया था YouTube के बोर्तिर बील का तो इस जगा का व्यू भी लगभग वैसा ही है मगर बोर्तिर बील में बोट राइडिंग होता है यहां नहीं होता है और यहां से संसेट का व्यू बहुत अच्छा आता यह एक फिशरी है आप भी यहां आ सकते हैं एक शाम गुजारने के लिए और संसेट के व्यू का लुफ्ट उठाने के लिए अगर आप लोग मेरी तरह नेचर लवर हैं या फोटोग्राफी में रूची रखते हैं तो आप लोगों के लिए यह केपुल जन्नत से कम नहीं है जन्सेट के इलावा यहां कुछ खास देखने को नहीं है एक और बात आप लोगों को जानकारी के लिए बता दूँ कि संसेट हो जाने के बाद यहां से घर वापस लोटने में थोड़ा परिशानी का सामना करना पड़ता है क्यूंकि यहां का माहल पूरे गाउं जैसा है स्ट्रीट पर एक भी लाइट नहीं है तो आप लोगों को इस चीज का ध्यान रखना पड़े गल्स बाशनी संट्स आहचाच़ ऑड़े झाल में भा़ गड़ाई लाएप आड रेसे लगल के बास हवाच़ टूरेप्स संट मेंsw tú लेकिन आप लोग यह सोच रहे होंगे कि कैपूल कैसे पहुंचा जाए यह पूल आप लोग तीन तरह से आ सकते हैं वाइट से आ सकते हैं ट्रेन से आ सकते हैं या फिर बस से आ आ रहे हैं तो मध्यमग्रम स्टेशन उतर कर ओटो या टोटो लेकर मध्यमग्रम चोवमाथा पहुंचे वहां से बादू जाने वाली एक बस है यह बस बाग बजार से खुलती है और खड़ी बारी तक जाती है तो आपको खमरपारस पर उतर कर यहां से कैपूल 4 किलमेटर द आप लोग देख सकते हैं यह कापल्स लोगों के लिए बहुत ही आफबीट जगा है तो आप लोग देख सकते हैं पिजे का नजारा आप लोगाई जोगो अब हैं यह घए लोगाँ जग आप लोगो बारी जगाए लोगों के लिए सकते हैं ठापको देख सकते हैं यह वोगोगों के लिए सकते लाख देलाप। झाल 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 तो आप लोग देख सकते हैं जाल झाल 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 आप लोग आयो यह जो गोग तो नहीं जारा है वावा की चल रही हो गिचिश कर दो कर दो कर दो कर दो फ्रेंड्स आप लोग देख सकते हैं यहां पर मशलियों के लिए खाना डाला जा रहा है नाव द्वारा तो फ्रेंड्स मैं आज का सपर यह समाप करता हूं तब तक के लिए स्वस्त रहे और देखते रहे दीब्दा व्लोगर जैहिन वन्दे मातरू